नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 11 अक्टूबर शाम 7 बजे राजस्थान की खास खबरें। स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप ने फर्जी खेल सर्टिफिकेट जारी करने के मामले में ताइक्वांडो संघ के सचिव को अरेस्ट किया है। सचिव ने एक एक लाख रुपए में फर्जी सर्टिफिकेट बांटे थे। रिकॉर्ड में हेराफेरी कर जाली डॉक्यूमेंट तैयार कर फर्जी सर्टिफिकेट बांटे गए थे। मामले में फर्जी वेरिफिकेशन करने वाले गवर्नमेंट टीचर्स को एसओजी पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। बाकी कर्मचारियों की भूमिका के संबंध में अनुसंधान किया जा रहा है। एटीएस एसओजी के एडीजी वीके सिंह ने बताया, ताइक्वांडो संघ के सचिव 50 वर्षीय दिनेश जगरवाल निवासी सूरतगढ़ श्रीगंगानगर को अरेस्ट किया है। सीकर के लक्ष्मणगढ़ स्थित नासनवा सरकारी स्कूल में दिनेश जगरवाल पीटीआई है। फर्जी खेल सर्टिफिकेट के वेरिफिकेशन के मामले में सरकारी टीचर बिमलेंदु कुमार झा, कमल सिंह, हितेश भादु और मनोज कुमार को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। जोधपुर शहर में एसीबी ने दो कांस्टेबल को ट्रैप करने की कार्रवाई की, लेकिन इस कार्रवाई में अलग ही मोड़ आ गया। रिश्वत लेने वाले कांस्टेबल को एसीबी की भनक लग गई और वह पैसे लेकर भाग गया। बताया जा रहा है कि झंवर थाने में जोराराम नामक शख्स ने यासीन के खिलाफ मारपीट की रिपोर्ट दी। थाने के दो कांस्टेबल श्याम बिश्नोई व रामचंद्र ने यासीन को बचाने के लिए तीस हजार रुपये मांगे। यासीन ने एसीबी में शिकायत कर दी, जिसके सत्यापन के बाद एसीबी ने ट्रैप की रणनीति बनाई, जहां पहुंचकर यासीन ने कांस्टेबल को रुपए तो दे दिए, लेकिन घबराने के कारण एसीबी को इशारा नहीं कर पाया। एसीबी टीम इशारे का इंतजार करती रह गई और यासीन भाग गया। फिर कांस्टेबल भी घूस के रुपए लेकर भाग गया। दूसरा कांस्टेबल भी भनक लगते ही गायब हो गया। एएसपी चक्रवर्ती सिंह राठौर ने बताया कि दोनों कांस्टेबल के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। झुंझुनू पोक्सो कोर्ट ने 15 वर्षीय नाबालिग बच्ची से रेप के करीब साढ़े तीन साल पुराने मामले में आरोपी को दोषी मानते हुए 20 साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही पचास हजार का जुर्माना लगाया है। 12 मई 2021 को पीड़िता ने चाचा के साथ थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि आरोपी अनिल व अन्य ने रात के समय जान से मारने की धमकी देकर जबरन उससे बाइक पर बैठाकर ले गए। एक मकान में ले जाकर बारी बारी से रेप किया, फिर पीड़िता को घर छोड़ गए। पीड़िता की रिपोर्ट पर पुलिस ने तुरंत प्रभाव से कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया। सीकर के उद्योगनगर थाने में नेक्सा एवरग्रीन कंपनी में इन्वेस्ट के नाम पर दो करोड़ अठारह लाख नब्बे हजार रुपये की धोखाधड़ी का मामला दर्ज हुआ है। पुलिस को दी रिपोर्ट में उनचालीस वर्षीय रमेश कुमार निवासी दादिया ने बताया कि Nexa evergreen private limited Dholera smart city Gujarat के प्रोजेक्ट में काम करने वाले आरोपियों ने उन्हें कंपनी में इन्वेस्ट कर रुपए दो डबल करने व प्लांट देने का झांसा देकर ठगी की है। शिकायतकर्ता व उसके परिवार ने आरोपियों के झांसे में आकर कंपनी में दो करोड़ अठारह लाख नब्बे हजार रुपये अलग अलग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए, जिसके बाद आरोपियों ने उन्हें पैसे डबल करने व गुजरात में प्लाट देने का झांसा दिया। बाद में उन्हें पता चला कि कंपनी सैकड़ों लोगों के हजारों करोड़ रुपए लेकर भाग गई है। करोड़ों की राशि हड़पने वाले कई आरोपी जेल में बंद हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है। अजमेर जिले के पोक्सो कोर्ट के जज राजीव बिजलानी ने 16 वर्षीय नाबालिग लड़की से रेप के मामले में दोषी को 20 साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। एक लाख रुपए जुर्माना भी लगाया। कोर्ट ने जांच में लापरवाही मानते हुए अनुसंधान अधिकारी भूराराम खिलेरी के विरुद्ध कार्रवाई के लिए पुलिस को निर्देश दिए हैं। 26 सितंबर 2023 को लड़की के पिता ने ब्यावर सिटी थाने में रिपोर्ट दी कि नाबालिग बेटी उदास रहती थी। पूछने पर बताया कि सवाई माधोपुर निवासी आरोपी ने उसे स्नैपचैट के जरिए फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, चैट करने व दोस्ती करने के लिए दबाव बनाने लगा। इस दौरान 26 जुलाई 2023 को वह ब्यावर आया। 27 की सुबह बेटी को मिलने बुलाया, उसे दैलवाड़ा रोड होटल में ले गया, जहां डरा धमकाकर रेप किया, जिससे वह सदमे में आ गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार किया। अनुसंधान अधिकारी भूराराम खिलेरी के विरुद्ध जांच में लापरवाही पूर्ण अनुसंधान करना पाया तथा माना कि अनुसंधान अधिकारी ने प्रकरण में अभियुक्त को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से लापरवाही की। सीकर जिले की खंडेला थाना पुलिस ने होटल संचालक से 50 लाख फिरौती मांगने व फायरिंग करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार कर इनके कब्जे से बोलेरो कार भी जब्त की है। पुलिस ने बताया, 7 अक्टूबर को 40 वर्षीय राकेश कुमार निवासी लोहरवाड़ा खंडेला ने बताया कि उसने कांवट बाईपास रोड पर श्री श्याम होटल कर रखा है। 6 अक्टूबर की शाम होटल पर तीन लड़के आए जिन्होंने अपना मुंह ढक रखा था। एक युवक ने होटल के अंदर आकर नमकीन लिया। जब होटल संचालक ने युवक से पैसे मांगे तो उसने पिस्टल से फायर कर दिया और भाग गए। आरोपियों ने होटल के काउंटर पर एक पर्ची रखी जिसमें एमडी ग्रुप 6565 व आज़ाद ग्रुप का हवाला देते हुए 50 लाख रुपए की फिरौती मांगी गई थी। आरोपियों ने फिरौती संदीप सोलेत, अमित व मनोज के नाम से मांगी थी। पुलिस ने आरोपियों की लोकेशन ट्रेस कर 24 वर्षीय लोकेश कुमार व रॉकी को गिरफ्तार कर लिया। कोटा जिले के कनवास थाना क्षेत्र में शराब ठेके पर लूट का मामला सामने आया है। बेखौफ बदमाश ग्राहक बनकर आए, पिस्टल की नोक पर गल्ले से नकदी, सेल्समैन का मोबाइल और शराब की बोतलें लूटकर फरार हो गए। लूट की घटना ठेके पर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। शराब ठेकेदार महावीर पारीता ने बताया कि आजादपुरा कनवास रोड पर उनका शराब ठेका है। ठेके से 500 मीटर दूरी पर ही पेट्रोल पंप भी है। रात को तीन चार बदमाश सफेद रंग की थार गाड़ी में आए। दो बदमाश शराब खरीदने के बहाने दुकान के बाहर खड़े हो गए।
एक बदमाश थोड़ी दूरी पर खड़ा रहा। दो बदमाश अचानक से दुकान के अंदर घुसे। उन्होंने मुंह पर कपड़ा बांध रखा था। दुकान के अंदर सेल्समैन राजेंद्र उर्फ राजू पर बदमाश ने पिस्टल निकालकर तान दी। बदमाशों ने गले में रखी पंद्रह से बीस हजार की नकदी निकाल ली। सेल्समैन का फोन और दुकान से दो बोतलें उठाकर भाग गए। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बाड़मेर में जीएसटी की टीमों ने एक स्टील व लोहे के सरिया बेचने वाले व्यापारी के यहां छापेमारी की। व्यापारी के अलग अलग ठिकानों पर एक साथ दबिश दी गई। बिलों में टैक्सी चोरी की आशंका को लेकर जीएसटी टीम की कार्रवाई है। उतरलाई रोड स्थित बीएल अग्रवाल के ऑफिस और गोदाम पर जीएसटी ने रेड मारी। इस दौरान रिकॉर्ड को खंगाला और कई महत्वपूर्ण दस्तावेज साथ लिए हैं। जीएसटी टीमों के करीब आधा दर्जन से ज्यादा अधिकारियों ने पुलिस के साथ दबिश दी। इस दौरान अलग अलग ठिकानों पर एक साथ रेड मारी। उतरलाई रोड स्थित बीएल अग्रवाल सहित अन्य जगहों पर कार्रवाई की गई। मौके से रिकॉर्ड जब्त किया गया। सूचना थी कि एक फर्म की ओर से टैक्स चोरी की गई है। टीम ने छापेमारी का रिकॉर्ड कब्जे में लिया। छापेमारी करीब तीन से चार घंटे तक चली। भीलवाड़ा जिले के महात्मा गांधी हॉस्पिटल के सोनोलॉजिस्ट डॉक्टर की एसएसओ आईडी हैक कर 45 फर्जी सर्टिफिकेट बनाकर एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए का अनुदान उठाने के मामले में साइबर सेल ने जांच के बाद दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। एसपी धर्मेंद्र यादव ने बताया कि 22 अप्रैल 2024 को एमजी हॉस्पिटल भीलवाड़ा के डॉक्टर विजय प्रकाश माहेश्वरी ने रिपोर्ट दी कि उनकी एसएसओ आईडी और पासवर्ड को हैक कर सिलिकोसिस बीमारी के फर्जी प्रमाण पत्र बनाए गए। बिना उनकी जानकारी के एक्सरे इमेज में सर्टिफाइड कर दिया गया। साइबर सेल ने सिकंदरा दौसा निवासी नरेंद्र सैनी और सैथल चांदरणा निवासी आशिक कुमार भार्गव को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के पास से इस वारदात को काम में लिया मोबाइल और लैपटॉप बरामद किया है। गिरोह ने सरकार को करीब 12 करोड़ रुपए से ज्यादा का चूना लगाया है। झालावाड़ पोक्सो कोर्ट के विशिष्ट जज राजेश शर्मा ने नाबालिग से छेड़छाड़ के मामले में आरोपी को दो वर्ष के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही पाँच हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। पाँच मई 2021 को पीड़िता ने एसपी को दिए परिवाद में बताया कि मुलजिम उनका स्कूल में आते जाते समय रास्ता रोकता है, रास्ते में बाइक खड़ी कर अभद्र टिप्पणी करता है। पीड़िता ने बताया कि एक दिन वह घर पर अकेली थी। इस पर मुलजिम ने चोरी छिपे पीड़ित के अश्लील फोटो खींच लिए और धमकियां देने लगा। परिजनों ने पीड़िता की शादी करवा दी। शादी के बाद मुलाजिम ने पीड़िता को फोटो सोशल मीडिया पर शेयर कर दिए। ससुराल वालों के कहने पर रिपोर्ट दर्ज करवाई। महिला थाना पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर जांच कर आरोपी तीस वर्षीय शाहरुख निवासी हबीब नगर को गिरफ्तार कर कोर्ट के समक्ष पेश किया।
भरतपुर जिले के रूपवास तहसील के खानवा गांव में दो पक्षों के बीच हुए हिंसक झगड़े में 40 वर्षीय युवक की मौत हो गई, जबकि एक अन्य युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना के गांव में तनाव पैदा कर दिया और परिजनों के आक्रोश ने हिंसा को और भी गंभीर रूप दे दिया। सूचना मिलते ही पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी मौके पर पहुंचे, लेकिन स्थिति तब बिगड़ गई जब मृतक पक्ष के गुस्साए परिजनों ने नेशनल हाईवे 123 को जाम कर दिया। रात भर सड़क पर बैठे परिजन आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे। इससे इलाके में यातायात पूरी तरह से बाधित हो गया, जिससे लंबी दूरी तक जाम की स्थिति बन गई। पुलिस अधिकारियों ने आक्रोशित परिजनों को आरोपियों की शीघ्र गिरफ्तारी का भरोसा दिलाया और समझाइश के बाद देर रात जाम हटवाया गया। हालात को काबू में रखने के लिए जिले के कई थानों से पुलिस बल तैनात किया गया है।